है गाइस कैसे आप लोग आज मैं आपको दिखाने वाला हूं आप कैसे एंडुड फॉन्स के फॉन्स को कस्टोमाइज कर सकते हो कलरफुल कर सकते हो अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो और समसुक फॉन्स पर जो प्रॉब्लेम आ रहा है कस्टोम फॉन्स को इंस्टॉल करते टाइम उसका भी हाल या फिक्स मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं तो मैं हूँ सबसे पहले आपको दोस्तोर आप द करने के लिए आपको सबसे पहले इंस्टॉल करना होगा हाई फॉन को ले स्टोर से इन सभी का डाउनलोड लिंग आपको वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप वह से डाउनलोड कर सकते हो और उसके बाद आपको डाउनलोड करना है एमाई यूई कस् जहाँ पर आपको बहुत सारे कलारिंग फॉन्ट्स आपको मिल जाएगा इनवी से आपको जो भी फॉन्ट्स पसंद आपको सिंप्ली उसको चूस करना है उसका प्रीव्यू आपको देखने को मिलेगा आप जब भी कोई फॉन्ट्स को सिलेट कर गए तो आपको पर वहाँ पर जाने के बाद ब्राउस फॉन्ट पर टैप करना है और जहाँ पर आपका फॉन्ट डाउनलोड होगा बैसिकली डाउनलोड होता है फॉन्ट फॉल्डर पर वहाँ पर आपको करना है सिलेट उस फॉन्ट को सिलेट करने के बाद ओके पर टैप करना है अगर आ पर आपका font का name भी type करना होगा, name type करने के बाद आपको simply ok पर press करना है और आपका font install हो जाएगा MI device पर, तो font install होने के बाद जब भी आप settings पर जाओगे font settings पर, तो आपको सारे के सारे custom fonts देखने को मिल जाएगा, वहाँ पर simply आपको उस font को select करना है और apply पर tap कर देना है, जब आप apply पर tap करोगे तो आपको reboot करने के लिए बोलेगा, तो simply आपने reboot पर tap करना है तो आपका font एक बेर off होगा और उसके बाद फिर से on होगा automatically और उसके बाद आपका custom font set हो जाएगा, जो की काफी अची बात है, तो यह जो trick है, यह आपका MI device के लिए है, अगर आपका दूसरे brand का phone है, जैसे कि OPPO या Vivo मैं आपको बार बार बोल ला हो, तो आपको यह सब करने के कोई भी जरूरत नहीं, जो की काफी अच्छा look देता है, आप भी इस trick को use कर सकते हो, और आपने phone को काफी अच्छे से customize कर सकते हो, जो की काफी अच्छी बात है, आपको simply phone को select करना होगा, और phone को reboot करना होगा, तो यह तो किया MI devices या other devices के लिए, लेकिन Samsung phones पर फिलाल एक problem आ रहा है, एक error दिखा रहा है, custom phone के install करते हैं, पहले तो कोई भी error नहीं दिखाता था, Samsung phones पर काफी आसने से phone इंस्टल हुआ करता था, जैसे कि आपर देख सकते हैं फिलाल कोई भी custom phone के install करने के बाद, आप जब भी उस phone को set करने के कोशिश करते हो, तो आपर एक error दिखाता है, जैसे कि आपर देख सकते हो, this phone is not supported, आप phone provider को contact करें या uninstall करें इस phone को, जो कि काफी वुरी बात है, लेकिन तो इसका complete fix या हल अभी तक निकला नहीं है दोस्तो, लेकिन मैं आपको एक solution दूँँगा, जिसकी वज़े से आपका problem 80-90% solve हो जाएगा, जैसा कि आपको पता होगा, font section पर आप जैसे ही जाते हो, तो वहाँ पर आपको एक download option मिलता है, जब भी उस download button पर आप tap करते हो, तो वहाँ पर आपको बहुत सरे fonts मिल जाता है, Samsung stores पर जो कि paid होते हैं, लेकिन ये सबको पसंद नहीं कि paid font को को कोई भी download करें, क्योंकि हर कोई नहीं चाता, एक font के लिए 60 रुपे पे करना, तो इन fonts को free में आप download कर सकतो legally, आपको simply Google पर जाके type करना है, Samsung Flip fonts AP के, वहाँ पर आपको results मिल जाएगा, आपको simply नीचे scroll करना है, और वहाँ पर आपको एक XDA का website मिलेगा, जो कि एक trusted website है, official developing website है Android के लिए, काफी बड़ा ये website है, यहाँ पर आपको काफी सारे चीज़े मिलता है Android से related, तो यहाँ पर आपको सारे चीज़े official मिलता है, developing tool मिलता है, सारे के सारे portrait ROM में यहाँ पर आपको मिलता है, तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रोल करना है, और वहाँ आपको लिखा आयाएगा, और इस जिनले पोस्टेट फॉंट्स आपको देखने को मिलेगा, 73 फॉंट्स यहाँ पर मिलेगा, Samsung Galaxy S8 Plus का फॉंट्स आपको मिलेगा, आपको सिंप्ली उस फॉंट के स्टाइक करना है, आपको जीप फाल पर होगा, स्टाइक करते हैं, जैसे उस फॉल्डर को उपेंट करोगा, तो यहाँ पर आपको बेस्ट 73 फॉंट्स आपको मिल जाएगा, जो कि इने चुनेmind font से सारे best font यहापर आपको मिल जाएगा आपको और कोई Alexa font डाउंलोड करने के कोई भी जरूत नहीं है आपको यहापर best of the best font सारे के सारे font से यहापर आपको मिल जाएगा Simply आपको इन fonts कापको install करना है और install करने के बाद वहाँ पर आपको settings पर जाना है और उन phones को slid करना है Slid करने के बाद आपको बिना कोई जणजट के आपको ये phone आपके phone पर apply हो जाएगा जो की काफी अच्छी बात है तो I hope कि आपको ये वाला trick काफी पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो जरू से इस वीडियो को लाइक कर देना तो आज के वीडियो पर इतना ही colorful font के install करने का trick अगर आपके ये वीडियो काफी ज़्यादा पसंद आया तो जरू से इस वीडियो को अपने friends के साथ share कर देना अपने whatsapp group पर share कर देना और वीडियो के नीचे जरू से comment करना इस वीडियो को देकर कैसा लगा और आपके font पर font install हुआ या नहीं उसको भी comment करना और अगर कोई भी problem हो उसका भी comment आप वीडियो के नीचे कर सकते हो मुझे आपके comments के answer देने में काफी खुशी होगी और आप लोगों ने अगर अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो जरू से subscribe कर दीजिए और subscribe के right side में जो bell icon आता है उसे भी जरू से दवा दीजिए ताकि आप लोग देख पाए इस तरह के latest tips and tricks वीडियोस सबसे पहले और आप लोगों का मैं फिट से बता दूँ अगर हमारे channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो जरू से subscribe कर दीजिए क्योंकि इस तरह के बहुत सरे वीडियोस हमारे channel पर जिनको आप मिस करें तो आप अगर नहीं चाहते हैं वीडियो को मिस करें तो हमारे channel को जरू से subscribe कर दीजिए तो as always guys thanks for watching this video मैं भी लूँग आप सब लोगों से ऐसी और एक interesting वीडियो पर तब तक के लिए टाटा बाई बाई फीस आउट